Welcome everyone to our YouTube channel. आज के वीडियो में हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हमें कमेंट्स करके ये पूछते हैं कि सर side view कितने प्रकार के होते हैं, side view के types क्या होते हैं। तो आज की वीडियो में हम इसी की बात करने वाले हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना कि side view कितने types के होते हैं, क्योंकि देखो यहां पे हमने एक लिस्ट तैयार की है। ये ये जो लिस्ट है इसकी तरफ आप ध्यान दो। यहां पे अगर आप प्रॉपरली चेक करेंगे ये जितने भी टॉपिक्स है सभी में आपको side view ड्रॉ करना होता है, लेकिन इसमें दो टॉपिक्स ऐसे हैं जिसमें side view ड्रॉ करते समय नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होता है। वो दो टॉपिक्स क्या है वो भी हम आपको बताते हैं, लेकिन सबसे पहले टॉपिक्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले क्या है, सबसे पहले है projection of points. Projection of points के सॉल्यूशन बनाते समय आपको side view ड्रॉ कर लेना होता है। Then after projection of straight line में भी आपको side view ड्रॉ करना होता है। प्रोजेक्शन ऑफ स्ट्रेट लाइन में फर्स्ट क्वाड्रेंट का प्रॉब्लम हो या सेकंड क्वाड्रेंट का प्रॉब्लम हो या थर्ड क्वाड्रेंट या फोर्थ क्वाड्रेंट का side view उसमें भी ड्रॉ करना होता है। Then after जो प्रोजेक्शन ऑफ प्लेन है इसमें भी side view ड्रॉ करना पड़ता है। प्रोजेक्शन ऑफ सॉलिड में भी side view ड्रॉ करना पड़ता है। सेक्शन ऑफ सॉलिड में भी side view ड्रॉ करना होता है। लेकिन इनमें और ये जो नीचे जो दो दिए हैं इनमें डिफरेंस क्या है वो सुनो। देखो इसके बाद है isometric drawing और उसके बाद है ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग। isometric drawing में भी side view ड्रॉ करना पड़ता है और ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग में भी side view ड्रॉ करना होता है, लेकिन इनके side view और इनके side view में बहुत बड़ा डिफरेंस है। डिफरेंस क्यों है पहले वो सुनो, फिर हम आपको side view के types बताते हैं। ठीक है, देखो डिफरेंस ये है, ये जितने भी हमने टॉपिक्स लिखे हैं प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट से लेके सेक्शन ऑफ सॉलिड तक, ये सभी में जो हम side view ड्रॉ करते हैं वो सिर्फ एक ही टाइप से ड्रॉ होता है। इसका क्या मतलब है, तो ये सभी में फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन मेथड का यूज करके side view ड्रॉ करना होता है। फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन मेथड से इसमें ड्रॉ करना होता है, जिसमें एक्स वाई लाइन के ऊपर हमें फ्रंट व्यू ड्रॉ करना होता है, एक्स वाई लाइन के नीचे हमें टॉप व्यू ड्रॉ करना होता है और फ्रंट व्यू के साइड में हमें side view ड्रॉ करना होता है। हमेशा ध्यान में रखो, side view फ्रंट व्यू के साइड में बनता है, या तो आप राइट साइड में बनाते हैं या तो आप लेफ्ट साइड में ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, लेकिन यहां देखो ये जो नीचे के जो दो यूनिट है, ये दो यूनिट में थोड़ा सा डिफरेंस है। लिखा है isometric drawing और उसके बाद ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग। आइसोमेट्रिक और ऑर्थोग्राफिक में ही नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होता है कि side view यहां पे किस तरह से ड्रॉ करना, क्योंकि यहां पे side view के दो types आते हैं। देखो side view के अब हम types बता रहे, जरा ध्यान से सुनो। आइसोमेट्रिक बोलो या ऑर्थोग्राफिक बोलो, side view दो टाइप के होते हैं। पहला लेफ्ट हैंड side view और दूसरा राइट हैंड side view. देखो side view का नाम यहां पे लिख के देते हैं, तो side view का नाम है that is L H S V यानी लेफ्ट हैंड side view, और सेकंड है आर एच एस वी यानी राइट हैंड side view. ये दो टाइप के side view होते हैं।
ठीक है, चाहे आप isometric drawing करो या तो आप ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग करो, ये दो टाइप के SIDE VIEW होते हैं। ये दोनों आपको इधर कहीं नहीं मिलते, PROJECTION OF POINT में भी नहीं मिलेगा, straight line, plane, solid section, कोई भी इसमें जब आपको SIDE VIEW draw करना होता है तो आपको एल एच एस वी या आर एच एस वी का कोई यूज नहीं होता। जो भी यूज होता है पूरा का पूरा आइसोमेट्रिक और ऑर्थोग्राफिक में ही होता है। ऐसा क्यों, उसका रीजन सुनो आप। उसका रीजन क्या है वो सुनो कि यहाँ पे L H S V, R H S V जो है वो आइसो और ऑर्थो में क्यों है। उसका रीजन ये है क्योंकि isometric drawing या ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग या तो फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड से ड्रॉ करना होता है या तो थर्ड एंगल PROJECTION मेथड से ड्रॉ करना होता है, समझ गए। जबकि इसके पहले ये जो भी टॉपिक्स है इसमें जो भी ड्राइंग है वो फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड से ड्रॉ होती है। तो चलो स्पेशली इसके ऊपर स्टडी करने के लिए हमने यहाँ पे दो कॉलम्स और दिए हैं। एक है फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड का कॉलम और दूसरा है थर्ड एंगल PROJECTION मेथड का कॉलम। हम इसमें आपको बताएंगे कि फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड से अगर आप आइसोमेट्रिक या ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग कर रहे हैं तो आपको SIDE VIEW जो है वो कहां कहां पे ड्रॉ करना है और थर्ड एंगल में भी हम आपको बताएंगे। तो हमेशा ध्यान में रखो, देखो फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड की अगर बात करें तो फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड में एक्स वाई लाइन जो होती है इसके ऊपर फ्रंट व्यू ड्रॉ करना होता है, एक्स वाई लाइन के नीचे टॉप व्यू ड्रॉ करना होता है, जबकि इसका एग्जैक्टली उल्टा थर्ड एंगल में होता है। थर्ड एंगल की अगर बात करें, देखो जो अब हम बता रहे हैं ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये सुनो। देखो थर्ड एंगल PROJECTION मेथड में एक्स वाई लाइन के नीचे फ्रंट व्यू बनता है, एक्स वाई लाइन के ऊपर टॉप व्यू बनता है। इसका मतलब यह है कि फर्स्ट एंगल और थर्ड एंगल एग्जैक्टली अपोजिट होता है। देखो यहाँ पे फ्रंट व्यू ऊपर तो यहाँ फ्रंट व्यू नीचे, यहाँ टॉप व्यू नीचे तो यहाँ टॉप व्यू ऊपर। ये तो हो गई फ्रंट व्यू टॉप व्यू की बात, ओके। लेकिन आज हमें फ्रंट व्यू टॉप व्यू को स्टडी नहीं क-, नहीं करना है, आज हमें SIDE VIEW को स्टडी करना है। और अभी अभी हमने आपको SIDE VIEW के दो टाइप बताए हैं, एक है लेफ्ट हैंड SIDE VIEW और दूसरा है राइट हैंड SIDE VIEW। तो हम आपको बताना चाहेंगे कि फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड में ये दोनों व्यूज कहां बनते हैं। अब एक और बात आपको ध्यान में रखना है वो ये कि SIDE VIEW, अभी हमने थोड़ी देर पहले कहा था, SIDE VIEW हमेशा फ्रंट व्यू के साइड में बनता है। SIDE VIEW हमेशा ध्यान में रखो, टॉप व्यू के साइड में कभी भी SIDE VIEW नहीं बनता। टॉप व्यू ये है ना, तो ये टॉप व्यू के इधर इधर, मतलब ये इधर साइड बाय साइड में कभी भी SIDE VIEW नहीं बनेगा। SIDE VIEW हमेशा ये फ्रंट व्यू के साइड में बनेगा, या तो इधर बनेगा या तो इधर बनेगा, फ्रंट व्यू के साइड में। यहां पे भी बिल्कुल वैसे ही है। देखो यहां पे टॉप व्यू ऊपर है, टॉप व्यू के साइड में कभी भी SIDE VIEW नहीं बनेगा, हमेशा फ्रंट व्यू के साइड में ही बनेगा, या तो इधर बनेगा या तो इधर बनेगा।
समझ गए? तो हमेशा ध्यान में रखना है, side view फ्रंट व्यू के साइड में ही बनता है, चाहे आप फर्स्ट एंगल से ड्रॉ करो या आप थर्ड एंगल से ड्रॉ करो। अब फर्स्ट एंगल की अगर बात करें तो फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड में जो लेफ्ट हैंड SIDE VIEW है, देखो जो हम बता रहे सुनो बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड में लेफ्ट हैंड SIDE VIEW हमेशा फ्रंट व्यू के राइट साइड में बनता है, ठीक है। लिख के देते हैं आपको यहां पे, ये जो है लेफ्ट हैंड SIDE VIEW यहां बनेगा फ्रंट व्यू के राइट हैंड साइड में। देखो फ्रंट व्यू के राइट साइड में लेफ्ट हैंड SIDE VIEW बन गया, और जो र-, और जो राइट हैंड SIDE VIEW है वो फ्रंट व्यू के लेफ्ट साइड में बनता है। आर एच एस वी, ये देखिए, समझ गए। फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड में ये आपको हमेशा ध्यान में रखना है। कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करो, अगर क्वेश्चन में लिखा है कि draw the solution by first angle projection method, तो ऐसे में आपको हमेशा ये बात ध्यान में रखना है कि फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड में फ्रंट व्यू ऊपर बनेगा, टॉप व्यू नीचे बनेगा, और SIDE VIEW फ्रंट व्यू के साइड में बनेगा। तो फ्रंट व्यू के राइट साइड में लेफ्ट हैंड SIDE VIEW बनता है, तो फ्रंट व्यू के लेफ्ट साइड में राइट हैंड SIDE VIEW बनता है। उल्टा रहता है, राइट में लेफ्ट वाला बनता, लेफ्ट में राइट वाला बनता है, ऐसा उल्टा रहता है। अब इसका रीजन, इसका रीजन क्या है, क्यों ऐसे होता है कि, अ, left hand SIDE VIEW right में बनता है, राइट हैंड SIDE VIEW left में बनता है, उसका रीजन भी हम आपको देंगे, लेकिन ये वीडियो में नहीं, उसके लिए एक स्पेशल वीडियो बनाएंगे, उसमें हम उसको एक्सप्लेन करके बताएंगे, पूरा डेमो से आपको बताएंगे, एक डेमो लेंगे उसमें और वहां से हम आपको एक्सप्लेन करा के बताएंगे। अभी सिर्फ आपको ध्यान में रखना है कि कौन सा व्यू कहां पे बनता है। तो फर्स्ट एंगल PROJECTION मेथड की हमने बता दी बात। अब देखो थर्ड एंगल PROJECTION मेथड में SIDE VIEW कहां बनता है। तो थर्ड एंगल PROJECTION मेथड में जो हमने कहा था कि SIDE VIEW फ्रंट व्यू के साइड में बनता है, तो फ्रंट व्यू के इधर एक साइड में देखो राइट साइड में एक व्यू बनेगा, लेफ्ट साइड में एक व्यू बनेगा, लेकिन कौन सा व्यू कहां बनेगा, मतलब वो व्यू का नाम क्या रहेगा। तो थर्ड एंगल PROJECTION मेथड में right hand SIDE VIEW front view के राइट में ही बनता है और left hand SIDE VIEW front view के लेफ्ट में ही बनता है। ये थर्ड एंगल की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो थर्ड एंगल में यहां पे हम लिख रहे हैं, ये देखो ये है, यहां बनेगा राइट हैंड SIDE VIEW और यहां बनेगा लेफ्ट हैंड SIDE VIEW। देखो मतलब थर्ड एंगल PROJECTION मेथड में सीधी बात, बात है, पूरा सीधा सीधा है। लेफ्ट में left, uh, left hand SIDE VIEW बनेगा, राइट में राइट हैंड SIDE VIEW बनेगा। तो फाइनली आज के वीडियो में जो हमारा मेन एम था ये जानना कि SIDE VIEW कितने प्रकार के होते हैं, ये हमने आपको पूरी जानकारी दे दी है। उम्मीद करते हैं कि ये पूरी जानकारी आपको समझ में आई होगी। अब आगे चल के जो हमने कहा था एक स्पेशल वीडियो बनाएंगे जिसमें हम आपको स्पेशली ये बताएंगे कि लेफ्ट हैंड SIDE VIEW यहां पे राइट साइड में क्यों बनता है और right hand SIDE VIEW left side में क्यों बनता है, उसका एक स्पेशल वीडियो रहेगा, वो वीडियो आप जरूर देख लेना, उससे आपका ये कॉन्सेप्ट जो भी है ये पूरी तरह से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.